हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में और मैं हूं Vishal Kumar Jaiswal. और गाइस इस वक्त हम आपके लिए आए हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ इस वक्त फ्लैश हो रहा होगा आपके टीवी स्क्रीन पर भी। इस वक्त भारत सरकार ने 59 टोटल Chinese Apps को पूरी तरह से बैन कर दिया है, जिसमें से टॉप इंक्लूडिंग नेम्स जो हैं उनमें से सबसे टॉप में जो नाम जो काफ़ी दिनों से एक्सपेक्टेड था वो है TikTok. Then there are many famous Chinese apps जो हैं जिनको बैन किया है भारत सरकार में, उसमें है जैसे कि आप कह सकते हैं UC Browser हो गया, Likee हो गया, देन हेलो ऐप्स हो गए, ठीक है। बहुत सारे को भारत सरकार ने बैन कर दिया है और ये एक पैट्रियाटिक डिसीजन लिया है, देशभक्त वाला एक डिसीजन लिया है भारत सरकार ने। और हम सभी को भारत सरकार का के इस जो एक बहुत ही अच्छा स्टेप उन्होंने उठाया है इसमें सपोर्ट करना चाहिए। आपको मैं बता दूं कि मिनिस्ट्री आ, क्या कहा है IT ministry ने इसको बैन करते हुए, मैं आपको बता देता हूं, कुछ हिंट मैं आपको दे देता हूं। Prejudicial to sovereignty and integrity of India, defense of India, security of state and public order. तो गाइज ये एक्सपेक्टेड था और ये शायद होना चाहिए था हर <clears throat> एक उस इंडियन जो देश से जुड़ा हुआ है, अपने देश से, भारत से, अपने मातृभूमि से प्यार करता है। मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छा स्टेप, सभी को इसका फुल सपोर्ट में उतरना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि ये आ, ये जो आया है, जो स्टेप लिया है, वो एक्चुअली में एक समझ लीजिए एक तगड़ा झटका दिया है भारत सरकार ने। जो चाइनीज़ जो इस वक्त झड़प हो रहा है एलएसी यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में लद्दाख में जो मामला चल रहा है, उसके ऊपर में भारत सरकार ने एक स्टेप उठाया है जो कि बहुत शानदार स्टेप्स हैं। और गाइज लंबी फहरिस्त है यहाँ पर जो 29 चाइनीज 59 Chinese Apps को जो बैन किया है, लंबी फहरिस्त है, बहुत सारे इसमें मेन मेन हैं जिसको आपने बहुत सारा सुना होगा। मिनिस्ट्री IT ministry जो है उन्होंने section 69A of information technology act का यूज करते हुए ये कहा है कि 130 करोड़ से अधिक जो भारत की जनसंख्या है उनके जो पर्सनल डेटा है, सिक्योरिटी है, उसको ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने ये तगड़ा स्टेप उठाया है। गाइज हम सभी को भारत सरकार के इस जो बहुत ही एक बोल्ड स्टेप लिया है इसका आ, समर्थन करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। हम सभी इसके साथ हैं गाइज। और कल सुबह तक पूरा विश्व देखेगा कि भारत अपने देश की सीमा की रक्षा करने के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता। So I think salute to our motherland. और गाइज मैं बार बार जो कहते हुए आया हूं, प्लीज मेरे साथ बोलिए Jai Hind - Jai Bharat.